Hello friends, welcome to Gate Circle. Myself Jayant Tiwari. मैं आप लोगों के लिए CURRENT AFFAIRS की सीरीज लेकर आया हूँ, ro mains और जो बाकी के EXAMS होने वाले हैं उन सभी के लिए। और ये जो है उस सीरीज का सेकंड वीडियो है, PART-2। पिछले पार्ट में मैंने 30 क्वेश्चन डिस्कस किए थे, तो उसी सीरीज को हम लोग इस वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। और ज़्यादातर जो क्वेश्चंस हैं ये CURRENT AFFAIRS के, ये DECEMBER 2018 महीने के हैं। ओके, तो इस पर अभी हम लोग DECEMBER का CURRENT AFFAIRS कर रहे हैं और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के फॉर्म में। वैसे जो मंथली CURRENT AFFAIRS की जो सीरीज चलाता हूँ मैं, उसके वीडियोस मैं बाद में अपलोड करूँगा, जिसमें मैं टॉपिक वाइज चीज़ों को डिस्कस करता हूँ। और ये जो इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन की सीरीज है ये डिफरेंट चलती है। ओके, तो ये सेकंड पार्ट है। आइए अपन लोग इसको फटाफट कर डालते हैं। और जो लोग पहली बार मेरे वीडियोस को देख रहे हैं तो आप लोगों से अनुरोध है कि आप मेरे आ, ये इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आपको बहुत अच्छा कंटेंट मिल, मिलता रहेगा मेरे चैनल पर। ओके, तो क्वेश्चन नंबर 31 डिस्कस करेंगे। फोर्ब्स पत्रिका ने विश्व की सबसे ताकतवर महिलाओं की सूची जारी की है, जिसमें विश्व की सबसे ताकतवर महिला का स्थान किसे मिला है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जर्मनी की चांसलर है एंजेला मर्केल। तो ये आ, आ, विश्व की सबसे ताकतवर महिला है। जो आ, अगर आप आ, जो विश्व में सबसे ज्यादा पावरफुल पर्सन की सूची देखेंगे तो उसमें जो पहला स्थान है वो जो है चाइना के जो प्रेसिडेंट हैं शी जिनपिंग, उनको दिया गया है। फर्स्ट रैंकिंग उनकी है। सेकंड पोजीशन पर जब आप देखेंगे तो रसिया के जो प्रेसिडेंट हैं पुतिन, ये नंबर 2 पर आते हैं। नंबर 3 पर आपको डोनाल्ड ट्रंप मिलते हैं, यूएस के प्रेसिडेंट ट्रंप, ठीक है। और नंबर 4 पर आती है मॉर्केल, एंजेला मॉर्केल, ठीक है। तो ये तीन चार जो स्टार्टिंग के हैं इंपॉर्टेंट है, ये पूछे आते हैं। सबसे ज्यादा ताकतवर अगर महिला पुरुष दोनों देखेंगे तो चाइना के प्रेसिडेंट हैं, ठीक है। और महिलाओं में सबसे ज्यादा ताकतवर एंजेला मॉर्केल। भारत से जो सबसे ज्यादा ताकतवर व्यक्ति हैं वो जो है 9th ranking पर आते हैं भारत के पीएम नरेंद्र मोदी, ठीक है। मोदी साहब की 9वीं रैंक है विश्व के सबसे ताकतवर लोगों में। ओके, तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे, मैंने बता दिया आपको। क्वेश्चन नंबर 32 देखेंगे। 12 वर्षों के बाद आरआईसी रूस इंडिया एंड चाइना शिखर सम्मेलन 2018 कहां पर आयोजित किया गया है? ब्यूनस आयर्स में आयोजित किया गया है, अर्जेंटीना में है ये, ठीक है। तो यहीं पर जो है जी ट्वेंटी का समिट भी हुआ था, पिछले वीडियो में मैंने बताया था आपको जी ट्वेंटी टू थाउजेंड एटीन। ओके, तो ये मैंने पिछले वीडियो में इसको बहुत डिटेल में डिस्कस किया था, सब कुछ बताया था किस साल में कब कहाँ होना है। तो आप मुझे ये बता देना कि इंडिया में जो जी ट्वेंटी की जो समिट होनी है, पहली पहला जो सम्मेलन होना जी ट्वेंटी का, वो किस साल में होगा? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप मुझे इसका आंसर दीजिएगा, ठीक है। पिछले पार्ट में ही बताया, अगर आपने देखा है तो निश्चित रूप से आपको इसका आंसर पता होगा और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये।
ओके, देन देखेंगे क्वेश्चन नंबर 33, भारत का अब तक का सबसे वजनदार सैटेलाइट कौन सा है जिसे हाल ही में इसरो के द्वारा फ्रेंच गुयाना से लॉन्च किया गया है। ठीक है, तो इसमें कई सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं कि जैसे आप ये समझ लो कि जो पहला तो मैंने पूछ ही लिया है कि सबसे ज़्यादा वजनदार सैटेलाइट कौन सा है, तो वो है जी सैट इलेवन। ठीक है, जी सैट का मतलब ये जो है जियो सिंक्रोनाइज, अ, सैटेलाइट है, जियो सिंक्रोनस, अ, सैटेलाइट। ठीक है, तो ये जो है इसका वजन है पाँच हजार आठ सौ चौवन, अट्ठावन चौवन ऐसे याद रख सकते हो आप, five eight five four easily याद हो जाएगा। अट्ठावन चौवन के जी इसका वजन है। ये भी पूछा जा सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, पीसीएस के, अ, प्रश्नों में पिछले सालों में पूछा भी है किसी सैटेलाइट का वेट, मुझे ज़्यादा याद आ रहा है, तो ये इंपॉर्टेंट है। सबसे ज़्यादा वजन है इसका पाँच हज़ार आठ सौ चौवन के जी। ठीक है, और कहाँ से लॉन्च किया गया है? फ्रेंच गुयाना से लॉन्च किया गया है। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। और जो ये जो सैटेलाइट है इसको जब, अ, लॉन्च किया गया तो इसके लिए किस व्हीकल का प्रयोग किया गया, कौन सा रॉकेट यूज हुआ था, तो इसमें यूज हुआ था एरियन 5। ये भी पूछा जा सकता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो एरियन 5 रॉकेट इसमें यूज किया गया था। Okay, then question number four देख, अ, थर्टी फोर देखेंगे, विश्व बैंक ने जलवायु परिवर्तन के समाधान के लिए कितने रुपए के बजट को मंजूरी दी है? 200 करोड़ रुपए का बजट दिया है जलवायु परिवर्तन की जो समस्याएं हैं उनका समाधान करने के लिए विश्व बैंक ने, वर्ल्ड बैंक ने। Okay, question number 35, State Bank of India ने अपने जिड-, अ, डिजिटल ऐप है इनका योनो, ठीक है, वाई ओ एन ओ, योनो के लिए किसे ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? स्वप्ना बर्मन। ठीक है, ये खिलाड़ी हैं, स्पोर्ट पर्सन है स्वप्ना बर्मन, अ, बर्मन, ठीक है, अ, जलपाईगुड़ी के रहने वाली है ये। Then question number 36 देखेंगे, seventieth armed force flag day कब मनाया जाता है? सेवेंटियथ मनाया गया, सेवेंटियथ था, सेवे-, अ, स-, सत्तरवां एडिशन था, संस्करण था इसका। ठीक है, तो ये मनाया जाता है 7 दिसंबर को। ये डेट्स इंपॉर्टेंट हैं, बहुत पूछी जा रही है आजकल यूपीपीएससी एग्जाम में। ठीक है, देन, देन हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 37, किस देश ने जनवरी 2019 से किम्बरले प्रोसेस की चेयरमैनशिप ले ली है? भारत ने ले ली है किम्बरले प्रोसेस की चेयरमैनशिप। तो किम्बरले प्रोसेस क्या है? जो किम्बरले माइंस हैं वहां पर, अ, जो वहां पे जो रूल्स रेगुलेशंस हैं आपके आयात निर्यात के, तो वो कैसे होने हैं, तो उसी पूरे प्रोसीजर को जो रूल्स रेगुलेशंस हैं उसे बोला जाता है किम्बरले प्रोसेस। तो इसका जो है अब, अ, जो चेयरमैन होगा वो भारत रहेगा। ठीक है, देन क्वेश्चन नंबर 38 है, 3 दिसंबर 2018 को भोपाल गैस त्रासदी की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई है? तो 3 दिसंबर 2018 को 34वीं वर्षगांठ मनाई गई है भोपाल गैस त्रासदी की। इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है कि यहाँ पर कौन सी गैस थी जिसका रिसाव हुआ था, जिसकी वजह से बहुत सारे लोग मर गए थे। ठीक है, तो इसका आंसर बहुत इंपॉर्टेंट है, आप याद रखिएगा। ये जो है जो, अ, गैस थी ये मिथाइल आइसोसाइनेट थी, याद रखिएगा, C H three N C, okay, methyl isocyanate, ठीक है। तो ये वाली गैस का रिसाव हुआ था, ये इंपॉर्टेंट है, और ये चौंतीसवां, चौंतीसवीं वर्षगांठ अभी मनाई गई, ठीक है। Then question number thirty nine, F S S A I ने ट्रांस फैट के दुष्प्रभावों के बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए किस नाम से अभियान की शुरुआत की है? ठीक है, तो ये है आपका heart attack rewind. Heart attack rewind अभियान चलाया है किसने? Food safety and standard authority of India. इसका फुल फॉर्म है food safety and standard authority of India, okay. इसका गठन हुआ था 2011 में, याद रखिएगा, ठीक है। इनके जो है सीईओ हैं Pawan Agarwal, food safety and standard के, ओके ओके। देन देखेंगे अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टियथ, हाल ही में किसे पेटा के द्वारा हीरो टू एनिमल्स अवार्ड से सम्मानित किया गया है? ठीक है, तो पेटा ने अभी इमरान हुसैन को आ, आपका हीरो टू एनिमल्स अवार्ड दिया है। ये जो है इमरान हुसैन कौन है? ये दिल्ली सरकार में पर्यावरण मंत्री हैं, ठीक है। तो इन्होंने हाल ही में क्या किया था, जो चाइनीज मांझा है उस पर रोक लगाई है दिल्ली के अंदर, तो इसकी वजह से इनको ये पुरस्कार दिया गया है। चाइनीज मांझा से क्या होता था, बहुत सारे पक्षी होते थे उनकी डेथ हो जाती थी उस मांझे से कटने की वजह से, तो उस पर रोक लगाई है, इसलिए इमरान हुसैन को हीरो टू एनिमल्स अवार्ड दिया गया है, ठीक है। पेटा के द्वारा पर्सन ऑफ द ईयर का पुरस्कार किसे दिया गया है? पर्सन ऑफ द ईयर, ये भी इंपॉर्टेंट है। पेटा के द्वारा जो पर्सन ऑफ द ईयर का पुरस्कार दिया गया है वो सोनम कपूर को दिया गया है, बॉलीवुड की जो एक्ट्रेस है, ठीक है। सोनम कपूर को पर्सन ऑफ द ईयर का पुरस्कार दिया गया है पेटा के द्वारा, ठीक है। देन क्वेश्चन नंबर 41 है, पुस्तक है एक इंपॉर्टेंट बुक है ये, blue water ahoy the Indian navy 2001 to 10, इसके लेखक कौन है? इतना भी आपको मिल सकता है, ब्लू वाटर्स अहो, ठीक है। तो इसके जो राइटर हैं ये हैं अनूप सिंह, वाइस एडमिरल अनूप सिंह है। इन्होंने ये किताब लिखी है और इस किताब के अंदर पूरा लिखा है 2001 से लेकर 10 तक आपकी जो इंडियन नेवी है उसमें जो जो घटनाएं होती हैं उसमें से महत्वपूर्ण घटनाएं उठाकर उन्होंने ये पुस्तक लिखी है। तो ये इंपॉर्टेंट बुक है, नाम याद रखिएगा अनूप सिंह, ठीक है। देन क्वेश्चन नंबर 42, हाल ही में किस निकाय को स्कॉच पुरस्कार 2018 मिला है? ठीक है, तो ये दिया गया नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय को, ठीक है।
नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय को स्कॉच पुरस्कार 2018 दिया गया है। देन मिस वर्ल्ड 2018 के विजेता कौन है? मिस वर्ल्ड 2018 के विजेता है वनेसा पॉन्स डी लियोन, ठीक है। तो लियोन से आपको इजीली याद हो ही जाएगा, ठीक। तो आ, ये कहाँ के हैं? ये मैक्सिको की रहने वाली हैं और ये मैक्सिको की पहली महिला हैं जिन्होंने मिस वर्ल्ड का पुरस्कार जीता है। Okay, Vanessa Ponce de Leon. Then question number 44, Kannur अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट के उद्घाटन के साथ कौन सा राज्य चार अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट वाला देश का पहला राज्य बन गया है? ठीक है, तो ये है केरल। केरल के पास चार अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट हैं और ये ऐसा पहला जो है राज्य है इंडिया के अंदर। ठीक है, अभी कौन सा स्टार्ट हुआ है? Kannur international airport. Then question number 45 देखेंगे अपन, A I I B, okay, A I I B ने किस राज्य में जल स्वच्छ परियोजना के लिए 400 मिलियन डॉलर के ऋण की मंजूरी दी है? ठीक है, जल स्वच्छ जो परियोजना है उसके लिए आंध्र प्रदेश को 400 मिलियन डॉलर की मंजूरी दी है। एशिया इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक, ठीक है, जिसका हेडक्वार्टर है बीजिंग में, ठीक है, और जिसके अध्यक्ष हैं जिन लिकुन, जिन लिकुन इसके अध्यक्ष हैं, ठीक है, president. Then question number 46, किस राज्य की कंधामल हल्दी को विशिष्ट भौगोलिक पहचान जीआई टैग प्रदान किया गया है? तो ये कंधामल हल्दी कहाँ की है? उड़ीसा की है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चन पूछे गए हैं पिछले वर्षों में। तो कंधामल हल्दी को जीआई टैग दिया गया है और ये कहाँ की है? उड़ीसा की। देन क्वेश्चन नंबर 47 है, राष्ट्रीय हरित अधिकरण नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने प्रदूषण न रोक पाने की वजह से दिल्ली सरकार पर कितना जुर्माना लगाया है? तो दिल्ली सरकार पर 25 करोड़ का जुर्माना लगाया है एनजीटी ने कि आप प्रदूषण नहीं रोक पाए हैं इसलिए, ठीक है। देन क्वेश्चन नंबर देखेंगे 48, COP, COP 24, twenty fourth meeting of conference of parties, ठीक है, यूएनएफसीसी की एक मीटिंग होती है हर साल, ठीक है। तो वो मीटिंग कहाँ पर आयोजित की गई? पार्ट वन में बताया था, तो मैंने बताया था आपको पोलैंड में आयोजित की गई है, पर सिटी मैंने गलत बोल दिया था बाय चांस, काटोविस सिटी है वहां पर इसको आयोजित किया गया है। और मैंने बता दिया था वार्सा, वार्सा एक्चुअली इसकी कैपिटल है, पोलैंड की राजधानी है वार्सा, ठीक है, पोलैंड की राजधानी है वार्सा, जबकि जो सीओपी 24 है उसका आयोजन किया गया था काटोविस में, ठीक है, ओके, तो इसको आप अपडेट कर लीजिएगा। देन ये है क्या आपकी जो ये आपका यूनाइटेड नेशंस है उसके जलवायु परिवर्तन को लेकर हर साल एक मीटिंग होती है जिसको कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज बोलते हैं, सीओपी। तो ये चौबीसवां नंबर था, तो ट्वेंटी फोर्थ मीटिंग थी, तो उसको सीओपी ट्वेंटी फोर बोलते हैं शॉर्ट में। Then forty nine question देखेंगे, एनजीटी ने गंगा की सफाई के लिए एक तीन सदस्यीय समिति का गठन किया है। इस समिति के अध्यक्ष कौन है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गंगा की सफाई के लिए एक समिति का गठन किया गया है जिसमें तीन मेंबर हैं, तो उसके, उस समिति के अध्यक्ष हैं यूसी ध्यानी। ओके, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये Dhyani ji. Okay, then question number fifty देखेंगे, ग्ला, ग्लाक्सो स्मिथ क्लाइन। तो ग्लाक्सो स्मिथ क्लाइन ये कंपनी है, काफी फेमस कंपनी है, आप सब लोगों ने इसकी मेडिसिन पक्का खाई होंगी। तो इसका विलय हो गया है हिंदुस्तान यूनिलीवर के साथ। तो ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है एग्जाम में, याद रखिएगा, हिंदुस्तान यूनिलीवर के साथ में ग्लाक्सो स्मिथ क्लाइन का विलय हो गया है। क्वेश्चन नंबर 51 देखेंगे, नागालैंड सरकार ने E G A N, E G A N का फुल फॉर्म क्या है? E governance academy of Nagaland, इसके गठन के लिए किस देश के साथ पांच साल के एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं? किसके साथ में किए हैं नागालैंड ने? एस्टोनिया के साथ में, याद रखिएगा, एस्टोनिया सरकार के साथ में ये एमओयू साइन किया है नागालैंड गवर्नमेंट, गवर्नमेंट ने, ठीक है। देन क्वेश्चन नंबर 52 देखेंगे, पहला भारतीय जिसको आईएसएसएफ की जज कमेटी में स्थान मिला है, ठीक है, आईएसएसएफ की जज कमेटी में स्थान मिला है पवन सिंह को, ये पहले भारतीय हैं, ठीक है। आईएसएसएफ का फुल फॉर्म क्या है? इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन, ठीक है। और इसके जो वाइस प्रेसिडेंट हैं, चार वाइस प्रेसिडेंट हैं, उनमें से एक जो है रनिंदर सिंह, पिछले वीडियो में ही मैंने बताया था, रनिंदर सिंह ये वाइस प्रेसिडेंट हैं इसके आईएसएसएफ के, और ये पहले हैं, पहले भारतीय जो, जो वाइस प्रेसिडेंट बने हैं आईएसएसएफ के, ठीक है, इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन, ठीक। देन क्वेश्चन नंबर 53 देखेंगे, आसाम के डिब्रूगढ़ को अरुणाचल प्रदेश के पासीघाट, मतलब आसाम के डिब्रूगढ़ को अरुणाचल प्रदेश के पासीघाट से जोड़ने वाले, अ, रेल सड़क ब्रिज, मतलब जो कि भारत का सबसे लंबा रेल कम रोड ब्रिज है, उसका नाम क्या है, ठीक है। मतलब जो है एक ऐसा ब्रिज बनाया गया है जो रेलवे ब्रिज भी है, रोड ब्रिज भी है, दोनों है, और ये भारत का ऐसा सबसे लंबा ब्रिज है। किसको इसको जोड़ेगा? डिब्रूगढ़ को जोड़ेगा पासीघाट से, ठीक है। उसका नाम है बोगी बील ब्रिज, बोगी बील ब्रिज। इस ब्रिज का उद्घाटन किया है, इनॉग्रेशन किया है अभी मोदी जी ने 25 दिसंबर को, 25 दिस-, अ, दिसंबर को इसका इनॉग्रेशन किया है गुड गवर्नेंस डे के उपलक्ष्य पर, ठीक है। Then question number 54, Indian Olympic Association ने किस वर्ष में भारत में भारत में ओलंपिक खेलों का आयोजन करने का प्रस्ताव रखा है? ठीक है, तो इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन ने 2032 में ओलंपिक का आयोजन कराए जाने का प्रस्ताव रखा है। जो हमारे जो इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन है, इनके अध्यक्ष कौन है, इनके प्रेसिडेंट कौन है? नरिंदर बत्रा। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। जब इस टाइप के कुछ इवेंट्स होते हैं तो ये जो प्रेसिडेंट होते हैं ऐसे एसोसिएशंस के, वो भी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के अध्यक्ष हैं नरिंदर बत्रा, और यही जो है इंडियन हॉकी फेडरेशन के भी अध्यक्ष हैं, दोनों के ये अध्यक्ष हैं, इनका नाम याद रखिएगा। 2032 में हो सकता है ओलंपिक इंडिया में आयोजित हो। अभी जो ओलंपिक होने हैं 2020 में, वो कहाँ पर होने हैं? वो होने हैं टोक्यो में, ठीक है, जापान की राजधानी टोक्यो में होंगे। इसके बाद 2024 के होंगे पेरिस में, ठीक है। देन चार साल बाद 2028 में कहाँ पर होंगे? लॉस एंजल्स में, यूएस में, ठीक है, यूएसए में होंगे लॉस एंजल्स 2028 में, ठीक है। इसके बाद जो है हो सकता है हमारे इंडिया में ओलंपिक का आयोजन किया जाए। ओके, अभी तय नहीं हुआ है, प्रस्ताव भेजा है इंडिया ने। देन 55 क्वेश्चन है, शिन्यू मैत्री 2018, शिन्यू मैत्री 2018 नामक वायु देशों के मध्य आयोजित किया गया। इंडिया तथा जापान के मध्य इसका आयोजन हुआ है। ये एक वायु सैन्य अभ्यास है इंडिया और जापान के मध्य, याद रखिएगा। Then question number 56, Peetha scheme, Peetha scheme किस राज्य में शुरू की गई है? जो पीठा स्कीम है, इस स्कीम का पर्पस क्या है, ये क्या करेगी, जो गवर्नमेंट के तमाम सारे स्कीम्स है ना, उसको सही लोगों तक कैसे पहुंचे, उसकी ट्रांसपेरेंसी कैसे रहे, है ना, बीच में करप्शन ना हो, इन सब चीजों के लिए एक स्कीम चलाई गई है। मतलब जो गवर्नमेंट की बहुत सारी स्कीम्स हैं, इनको लोगों तक कैसे पहुंचाया जाए, इसके लिए एक स्कीम चलाई गई है जिसका नाम है पीठा स्कीम, और ये चलाई गई है उड़ीसा के अंदर, ठीक है, इतना याद रखिए, बहुत है। देन क्वेश्चन नंबर 57, भारत के नए मुख्य आर्थिक सलाहकार, चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पढ़ते ही आप समझ गए होंगे, ठीक है। तो जो नए मुख्य आर्थिक सलाहकार हैं उनका नाम है कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम। इसके पहले थे अरविंद सुब्रमण्यम, अब है कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम। तो सुब्रमण्यम कॉमन है, कंफ्यूज मत होना, दोनों ऑप्शन होंगे तो आप कंफ्यूज हो सकते हो। तो अब नए मुख्य आर्थिक सलाहकार हैं Krishnamurthy Subramaniam. Then question number 58 है, FAO food and agriculture organisation ने इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स किस वर्ष को मनाए जाने की घोषणा की है? ठीक है, मिलेट्स मतलब जो आपका बाजरा होता है, तो इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स को 2023 में मनाए जाने की घोषणा की है। जबकि इंडिया के अंदर इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स मनाया जाएगा, sorry Indian year of millet ये होगा 2028 में, ठीक है। तो इंडियन ईयर ऑफ मिलेट है आपका 2028, इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट मनाया जाएगा 2023 में, ठीक है। मिलेट का मतलब बाजरा। देन 59, भारत किस देश से खरीदे गए तेल का भुगतान रुपए में करेगा। ठीक है, ईरान से जो तेल लेगा भारत उसका पूरा का पूरा भुगतान अब भारत रुपए में करेगा। इसके पहले कुछ 55% जो उसका भुगतान होता था वो रुपीज में होता था, और इसके अलावा जो 45% जो भुगतान होता था वो अन्य करेंसीज में होता था। जब अब क्या होगा, ईरान के साथ जो भी पेट्रोल होगा उसका 100% भुगतान रुपए में किया जाएगा। और भारत सबसे ज़्यादा जो तेल का आयात करता है वो इराक से करता है, फिर नंबर टू पे सऊदी अरेबिया से करता है। ठीक है, देन क्वेश्चन नंबर सिक्सटी देखेंगे, Indian navy, Indian navy sorry Indra navy, Indra navy अभ्यास किन देशों के मध्य आयोजित हुआ? इंदिरा नेवी अभ्यास भारत और रूस के मध्य आयोजित हुआ। आपको अब अगर आपने पढ़े हैं ये तमाम तरह जो एक्सरसाइज होती हैं तो निश्चित रूप से आपको मालूम होगा इंदिरा जो अभ्यास है वो नेवी का अभ्यास है और रूस के साथ में करता है भारत। ठीक है, तो इसका दसवां संस्करण हुआ था, वाइजैग में हुआ, विशाखापत्तनम में इसका आयोजन हुआ। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये वाला। तो अभी तक हमने 60 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए हैं और 60 के 60 ऑलमोस्ट DECEMBER महीने के ही सारे क्वेश्चन थे। ठीक है, सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कोई भी क्वेश्चन आराम से किसी भी EXAM में आपको मिल जाएगा। और मैं जो आपको करा दे रहा हूँ, मुझे लगता नहीं है कि इसके बाहर कोई भी क्वेश्चन आपको आरओ की मेंस की परीक्षा में पूछा जाएगा। इसके अलावा जो भी EXAMS होने हैं अभी जनवरी फरवरी मार्च में, तो आपको ये जो मेरी प्लेलिस्ट है, ये जो मेरे वीडियोस हैं, ये हंड्रेड परसेंट सक्सेस रेट रहेगा। आप देख लेना, पिछले के दो तीन EXAM में भी सब कुछ मेरे वीडियो से ही आया है, तो इसमें भी आपको सब कुछ मिल जाएगा। बस इनको पढ़ते रहिएगा। चूँकि मैं ये बात इसलिए बार बार बोलता हूँ चूँकि यूट्यूब पे ना एक मतलब बाढ़ आई हुई है, तमाम सारे वीडियोस आते हैं, बहुत लोग अपलोड करते हैं, उनका फुल डे वर्क यही है, तो वो लोग ना बहुत ज़्यादा डालते रहते हैं। तो उसमें क्या होगा ना, आप बहुत कंफ्यूज हो गए, आप तमाम वीडियोस देखोगे तो आपका उसमें टाइम बहुत वेस्ट होगा। तो इसलिए मतलब अब मान लो तो अच्छी बात है, बाकी तमाम सारी चीज़ें अवेलेबल है, आप अपना टाइम वेस्ट कर सकते हैं उसमें। आप मेरी सीरीज देखते रहना, आपका पूरा करंट कवर करा दूंगा विदाउट फेल, तो आप करंट की टेंशन नहीं लीजिए। बहुत कुछ दिखता रहेगा, बहुत आपको बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन दिखते रहेंगे, अरे ये है क्या है वो क्या है, तो रहोगे तो करंट इस मतलब अथाह है, मतलब आप कितने भी क्वेश्चन आपको दिखते जाएंगे, सब कुछ इंपॉर्टेंट नहीं होता, जो चीज़ इंपॉर्टेंट है वो लेके आता हूँ, इनके बाहर नहीं जाएगा पेपर। ठीक है, तो आप इन क्वेश्चंस पर भरोसा करिए, इन वीडियोस पर भरोसा करिएगा। और ये जो पीडीएफ है ये आपको मेरे एफबी ग्रुप पर मिल जाएगी, टारगेट UPPSC 2018, इस एफबी ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। ठीक है, वहाँ पर इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। इसके अलावा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा। आप कैसे सर्च करोगे, Gate Circle डालना सर्च में, तो आपको मेरा ये टेलीग्राम ग्रुप, ग्रुप जो है आपको gate circle UPPSC exam ऐसे कुछ लिखा रहेगा तो वो मिल जाएगा। ओपन है, आप सीधा ज्वाइन कर सकते हैं, कुछ लिंक विंक नहीं उसके लिए। वहाँ पर भी आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी। तो इस पीडीएफ के दो सोर्सेज हैं, तमाम लोग मुझसे कमेंट में पूछते हैं, इसलिए मैं हर एक वीडियो में बता देता हूँ। एक तो आप एफबी ग्रुप से आप डाउनलोड कर सकते हो, सेकंड आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से ये पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा कोई डाउट है अगर किसी क्वेश्चन में तो आप कमेंट में लिखिए, कुछ गलती कर गया हूँ तो आप बता दीजिए, तो नेक्स्ट वीडियो में उसको मैं करेक्ट कर दूंगा बिल्कुल।
गलतियाँ हो जाती हैं कई बार एक्सप्लेनेशन में, जैसे <clears throat> पिछले क्वेश्चन में जो सी ओ पी ट्वेंटी फोर को लेके गल-, गलती हो गई थी मुझसे, तो वो मैंने इसमें करेक्ट कर दी है। तो ऐसा कुछ है तो आप मुझे कमेंट में लिखिएगा और मेरे वीडियोस को प्लीज़ आप शेयर कर दीजिए जो लोग भी पढ़ रहे हैं, आर ओ की तैयारी कर रहे हैं या बाकी जो पीछे EXAMS हैं या तमाम सारे EXAMS होते रहते हैं, तो आपको वहाँ पर मेरे वीडियोस बहुत काम आने वाले हैं। ठीक है, तो don't forget to subscribe channel, like videos, share and comment. ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, good bye, take care.